हेलो फ्रेंस आप सभी का स्वागत है इस यूडियो में देखे ये वीडियो मुझे इसलिए बनाना पड़ा क्योंकि आपके बहुत सारे अभी भी कमेंट सारे की बीएड का एक्जाम कब होगा इसमें और साथी साथ बीएड फर्स्ट यर और सेकिंड यर के अभी एक्जाम फ जो है आपका अपलाई नहीं होती यह होती है मद्य प्रदेश बीएड पे क्योंकि मद्य प्रदेश में क्या देखिए बीएड और बीपीड में जो है मेरिट के आधार पे एडमिशन मिलता है जिस तरीके से यूपी में बीटी सी में आपको एडमिशन दिया जाता है सीट है उसमें कितनी आपकी फीस लगती त् widisflies और आपकी प्राइवेट सीट और आपका जो एंड समय है आपकी तैयारी काया कितना जरूरी है इसें इसमें तो यहां पर यहां पर यह कमेंड में राहुल वर्मा जी का एलोश सर बेल का exam कब होगा तो बेड का जो exam है यह निर्बर करता है लोकडाउन की इस्तिति पे क्योंकि तीन माई तक अभी बताया कि तीन माई तक लोकडाउन रहेगा और ऐसी कोई news नहीं आई है कि तीन माई के बाद यह लोकडाउन बढ़ाया जाएगा या इसको खतम किया जाएगा जैसे ही दो-तीन दिन के अंदर न्यूज आ जाती है तब ही जाके ये कंफर्म होगा कि लोगडाउन आगे बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा लेकिन यूनिवेस्टी के और से बता दिया गया है क्योंकि अगर तीन के बाद लोगडाउन हट जाता है तो अपका जो वह बाद ईंट्रेंस है करा लिया जाएगा कि इसके बाद यहाँ पे आगे मोरिया जी का यह कमेंट था है पिएल्ड से खहे Walmart ए चौनगर pemis aplamose प्रफांब आपको अपर कोaser च्वहां क्योंकि देंकर अपकर दोऊ ड़ेत लेकिन कोई इस्ट्वेंट ऐसे भी होते हैं जिनका हाइज स्कूल इंटर और गरेशन में 50-55 परसेंट ही होता है लेकिन उनका इंट्रेंस में बहुत अच्छा माक्स होता है तो उनको यहां पे फिर इस इट मिलती है तो इसलिए आपका इंटरेंस एक्जाम होना जरूरी है और देखिए यहां पे आपका आगे इसके बाद यह कमेंट था रूबी सिंग जी के इसमें तो यहां पे क्या कमेंट था इसमें था बट इंटरेंस एक्जाम पहले होगा या फिर कॉलिज एक्ज पहले होगे देखिए आपका यहां पर यूपी बेर इंटेंस जो होने वाला है उसमें लगबग 80 से 90 परसेंट जो इस्टूरेंट है वह सभी एपिरिंग वाले हैं तो देखिए आपका एकजाम पहले हो जाए या इंटेंस पहले हो जाए तो इसमें कोई ऐसी कोई बात नहीं है कि आपका कोई भी पहले हो जाए लेकिन आपको ही मिलना है तो इससे चिंता करने की कोई बात नहीं है लेकिन अभी आपको केवल अपनी जो तैयार ही है वो आपको रखनी है इसमे इसके बाद एक कमेंट से यहां पर देखिए इसमें मिसरा जी का की माइनस मार्किंग भी या आपकी 1 by 3 की आपकी माइनस मारकिंग होती है यूपी बेड इंट्रेंस में जो की आपकी लिए जानना बहुत जरूरी है देखे 1 by 3 का क्या मतलब इसमें अगर आपका 3 question आप गलत कर देते हो आपका देखे जैसे आपका ये आपने 3 question गलत कर दिया थो इसमें क्या होगा आपका जो यहां पे दंड आपको दिया जाएगा वो आपका 3 पे 1 का दिया जाएगा या निकि आपका जो चोथा question सही होगा तो ये भी आपका गलत आपका मान लिया जाएगा कि आपका इसमें दंड जैसे दिया है तो आपका माल लिजी ये चारो कोश्चन आपके गलत हो जाएगे इस तरीके से तो आपको क्या करना है अगर आपका चार कोश्चन है और आपको लगता है कि आप एक कोश्चन सही कर सकते इसमें तो केवल वही टच करें बाकी को छोड़ दे तो आपको जो माइनस मार्किंग आपकी या आपको दंड है वो नहीं मिलेगा तो आपको एक कोश्चन अगर आपका राइट होता है तो आपको इस पे दो मार्क्स आपका दे दे जाएगा देखिए यहां पे कभी कभी क्या होता है कि इस ट्रेंट सतर कोश्चन राइट कर देता है सो में से और जो तीस कोश्चन यहां पे बचता है उन पे तुक्के लगा दिए तो आपका क्या होगा यहां पे आपको की जो माइनस मारकिंग लगेगी फिर आपका यहां पे 7 से आपका 8 question गलत हो जाएगा तो यह क्या होगा इसी में से काट ले जाएगा तो यहां पे आपका जो कुल question बचेगा वो 60 से 62 question आपका बचेगा तो आपको क्या करना है अगर आप 70 question write करते हैं तो किवल आपको यही करना है यह 30 question आपको नहीं पता तो यह छोड़ दीचे कोई दिक्कत नहीं है 70 question पर भी आप इसमें फिरीशिट निकाल सकते है अगर आप 70 first paper में करते हैं और आपका 70 question आप second paper में कर देते हैं आराम से क्योंकि फिरी सिट निकालने के लिए कम से कम आपका जो है 260-70 marks आपका होना चाहिए जो कि आपका आराम से हो जाएगा तो आपको देखे बहुत ही अच्छे से अपना जो जाले वसे उस फोकस करिए इसमें यहां पर इसके बाद आपका कि इसके बाद यहां पर एक कमेंट था कि इसमें कोमर्स के लेटेड वीडियो देखे तो कॉमर्स लेटेड कुछ चैनल है तो आप वहां से आप हैल्प ले लेजिए बाकी जी के और आपका रिजनिंग और है वह मुश्किल से दोनों साल की आपकी मुश्किल से दस हजार के आसपास आपकी फीश लगेगी यह भी आपकी स्कॉलर्शिप के रूप में वापिस आपकी हो जाएगी तो आपका कोई नाम मातर फीश है अगर आपको मिलती है प्राइवेट चीट तो आपकी जो फरस्ट होगी यहीं सेकंड डियर में भी आपकी आपकी जो यहां पर 30 से 35 रुपे फीश होगी कुल मिला के आपका जो है एक लाग रुपे लगेगा अभी आपे देखिए इसकोलर्शिप में यह वापिस भी हो जाती है कभी-कभी क्या होता है इसकोलर्शिप नहीं भी आपाती जि तो अपनी जो तयारी है जो आपको समय मिला अभी ऐसी करिए कि आप फिरिसिट निकाल लें और बहुत सारे स्ट्वेंट ऐसे भी होता है क्योंकि उनका सोखी केवल यह होता है कि उनको प्राइवेट कोलिज में एडमिसन लेना है और बाकी आपकी एक्जाम की तयारी करने ह सबकी अलग अलग चोईस है जिसको फिरिसिट निकालना है तो अभी अच्छे से तैयारी करिए लगतार इसमें लग रहें अपनी तैयारी में और आपका जो सलेवा से उस पर फोकस करें और आप जो भी पढ़ते उसका बार बार रिविजन करें देखें दो तीन चार बार आप जरूर रिविजन करें जो भी आप नोट्स बनाते हैं देखें नोट्स बनाने का मैंने आपके लिए कुछ वीडियो डाला भी तक कैसे आप नोट्स बनाएं देखें आप इससे भी समन सकते कि वायू मंदले दाब इसमें आप इस तरीके से बहुत छोटा सा नोट्स देखो यह वायू मंदले दाब से लेकर आपका इसमें अगर आपका देखें छोटा आपका ब्येड से लेकर आपका जो PCS प्री तक का आपका यह जो है आपका कुश्चन इसमें से ही आएगा इस से बाहर आपका कुश्चन नहीं बनेगा तो इस तरीके से आप अपना जीके में देखिए सो मार्क्स का जीके आता है फर्स्ट पेपर में 50 क्यूश्चन आप यहां पर आराम से 40-42 क्यूश्चन आप आराम से कर सकते हैं अगर लगतार आप वीडियो देख रहे हैं और बुक से आप इस्टेडी कर रहे हैं इसके बाद यहां पर हिंदी में भी 40-45 क कर सकते और आप का रिजनींग 40 क्यूश्चन आप आराम से कर लोगे और आपका सर्व् है यहां पर साइंस में तो मेराम से बीस पेड पेचिस कर लोगे कोमर्स में भी 20-25 कर लोrit अगर आप औरटस्यौश्चन से हो तो आप एप 25 को तो आप इसका स्क्रिंसक्रीं सोट ले लिजे इसी के कोडिंग आपको तयारी करनी है और देखो सबसे पहले आपका बुक अगर आप बुक से तयारी नहीं करोगे तो कहीं न कहीं आपको प्रेशानी होगी फिरी सिट निकालने में सबसे पहले कि आपके पास जो बुक्स है उनको बार-बार पढ़िए उसक क्योंकि मुझे पता है क्योंकि मेरा जीके में फर्स्ट पेपर जो था उसमें मेरा जो 42 कोश्चन राइट था हिंदी में भी लगवग 40 कोश्चन राइट था क्योंकि फिरी सिट निकालना बहुत आसान है अगर आप तीन सब्जेक्ट पे भी फोकस कर देते हो तो आप 38 से 40 इस कोश्चन तक कि आप तैयारी करो बहुत आसानी से आप फिरी सिट निकाल लोगे